वीडियो चाहे टू एक्स स्पीड पर देख लेना भाई, लेकिन देखना पूरी। ये वीडियो मैं ऐसे बना रहा हूँ जैसे मेरे सगे छोटे भाई ने, बहन ने मुझसे कोई गाइडेंस मांगी है। इस वीडियो में मैं एक एक बात कंप्लीट डिटेल में बता रहा हूँ। टू एक्स स्पीड पर देख लेना चाहिए, लेकिन देखना पूरी भाई। इस वीडियो में अपन बात कर रहे हैं कि cgl 2023 के लिए जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं उनको क्या स्ट्रेटजी रखनी चाहिए। सीएचएसएल वालों के लिए भी सेम ही रहेगी, है ना। तो स्ट्रेटजी बताने से पहले मैं बच्चों को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। पहले तो ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने अपना सिलेबस पूरा कर लिया है या 90% के ऑलमोस्ट सिलेबस उनका पूरा हो चुका है, बस 10-15 दिन में और अपना सिलेबस उनका कंप्लीट हो जाएगा। फिर उनकी बात करेंगे जिन्होंने अभी तैयारी शुरू करी है, 10 दिन पहले शुरू करी है, 15 दिन पहले शुरू करी है या आज से शुरू करी है, ठीक है। तो पहले हम बात करें उन बच्चों की जिन्होंने अपना सिलेबस पूरा कर लिया है, ठीक। यहाँ पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड पे देख पा रहे हैं तो मैंने आपका बेसिकली आवर्स डिवाइड कर दिए, ठीक है। जैसे ढाई ढाई पाँच और एक छः और तीन नौ और दो ग्यारह, ग्यारह घंटे से कम पढ़ने से बच्चे काम चलेगा नहीं अगर आपको अच्छी पोस्ट को टारगेट आप कर रहे हैं। ग्यारह घंटे आपको मिनिमम पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। कैसे डिवाइड किया मैंने इसको, डेली क्या करना है, क्योंकि अब आपने देखो वीडियो देखना, नोट्स बनाना, ये सब काम आप कर चुके हो, अब आपका सिलेबस पूरा हो चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ढाई घंटे मैंने दिए मैथ्स को। मैथ्स के अंदर आपको क्या करना है भाई, मैथ्स के अंदर आपके जो नोट डेली का अपना टारगेट बना लो, ठीक है। इसमें देखो इतनी बच्चे फ्लेक्सिबिलिटी है, ऐसे बिल्कुल सेकंड क्लास के बच्चों की तरह मत करना, सर सुबह पढ़ें कि सर रात को पढ़ें, सर पहले मैथ ही पढ़ें कि पहले इंग्लिश। इतना मुझे लगता है कि देखो जो मेरी वीडियो देख रहा है इतनी उसके अंदर समझ होगी कि ये अपने आप आप ऊपर नीचे कर सकते हो, पहले क्या पढ़ने का मन है, बाद में क्या पढ़ने का मन है। इसको टुकड़ों में बांटना है कि ग्रामर पढ़ के जस्ट बाद में vocab नहीं पढ़नी है, vocab मैथ से पहले लगा ली, अच्छा जीएस इधर लगा ली, वो आप पे है, ठीक है। <clears throat> करना क्या है, अपने नोट्स उठाए, मैथ्स के मेरे ख्याल मोटा मोटा देखा जाए तो पंद्रह के करीब चैप्टर होंगे, है ना। अपना रोज नोट्स उठा लिए एक चैप्टर के, एक चैप्टर उठाया, उसके सर ने जितने क्वेश्चन कराए थे नोट्स के अंदर उन क्वेश्चंस को अपन ने लगा लिया, ठीक। उसके बाद उसके बाद उस चैप्टर के प्रीवियस ईयर, किरण से करो चाहे तिहत्तर सौ किताब से करो, किसी भी एक किताब से, घटना चक्कर से करो, एक्स वाई जी, आपको पता है प्रीवियस ईयर की दुनिया जानी किताबें आती हैं, किसी भी एक किताब से हर चैप्टर के 200 क्वेश्चन सॉल्व करना अपना टारगेट है, ठीक है। फिर से देख लीजिए, मैथ्स के अंदर आपको पेपर से पहले पहले क्या क्या कंप्लीट कर लेना है। अपने जो नोट्स सर ने बन, मतलब नोट्स जो आपने बना रखे हैं उसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चन जितने थे वो सारे के सारे रिवाइज करने ही। अगर मैं मोटे तौर पर मान के चलूँ कि पंद्रह चैप्टर हैं तो नोट्स रिवाइज करना प्लस में जितने सर ने क्वेश्चन कराए उसके लिए मान लेता हूँ मैं दो दिन। इन क्वेश्चन को करने के लिए मान लेता हूँ मैं ज़्यादा ज़्यादा ये टोटल काम मुझे लगता है तीन दिन के अंदर होने हो जाना चाहिए, है ना। तो पंद्रह तीन पैंतालीस, ज़्यादा करोगे चार दिन में करोगे तो पंद्रह चौके साठ, यानी दो महीने में ये काम आराम से पूरा किया जा सकता है और हमारे पास ढाई से तीन महीने, हाँ क्या ना। तो बच्चे इससे कम में काम चलेगा नहीं आपका। अगर इसको डेढ़ महीने में कर लेते हो तो इसी साइकिल को एक बार और रिपीट कर सकते हो ताकि एक एक चीज बिल्कुल जड़ से मजबूत हो जाए, ठीक है। अच्छा अगली बात, <clears throat> English के लिए क्या करना है, अपना नोट्स रिवाइज कर लिए, फिर वही बता रहा हूँ, ये उन बच्चों के लिए है जो कोचिंग पूरी अपनी कर चुके हैं, जिन्होंने नहीं करी है अभी उनके लिए अभी आगे बताऊंगा। अपना नोट्स रिवाइज किए, उस चैप्टर के क्वेश्चन जो सर ने क्लास में करा रखे थे वो तो नोट्स English में क्या होता है अलग से सॉल्व तो करने नहीं, वो तो रीडिंग में ही हो जाएगा। चैप्टर वाइज क्वेश्चन आपको किसी किताब से लगाने, जैसा मैंने आपको सोर्सेज बता रखे हैं, मेरी बुक आती है एरर प्रो, उससे लगा सकते हो, केडी कैंपस वॉल्यूम वन से लगा सकते हो, है ना, जो भी, और कोई भी चैप्टर वाइज की आपको किताब मिले उससे आप सौ क्वेश्चन आपको लगाने। इतनी बात आगे समझ। मिरर ऑफ कॉमन एरर से लगा सकते हो, या कोई प्रैक्टिस बैच है जैसे जिन्होंने कोर्स वगैरह ले रखे हैं, जैसे मेरा प्रैक्टिस बैच है चैप्टर वाइज का, वहाँ से लगा सकते हो। कुल मिला के सौ क्वेश्चन आपको मिनिमम करने ही करने हैं, ठीक। अच्छा, डेली की अपनी 50 से 60 वर्ड आपको vocab करनी है, डेली अपना 30 से 40 मिनट रीडिंग करनी है। और आरसी ये उन बच्चों के लिए है जो मतलब passage P Q R S cloze test जिनका बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उनको फिर आरसी पे अलग प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आपने देखा मेंस में पी क्यू आर एस ने इस बार बवाल मचाया, हाँ क्या ना, तो आपको उस पोर्शन की क्लोज टेस्ट की पी क्यू आर एस की अलग से उसको आधा पौना घंटा आपको डेली का देना पड़ेगा। अब मैं ये मान के चलता हूँ, मैं ये मान के चलता हूँ कि एक English में वही मोटे मोटे पंद्रह चैप्टर है, ठीक है। रोज़ अगर मैं नोट्स बनाने की, मतलब नोट्स से और चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करने की बात करूँगा तो एक चैप्टर बड़े आराम से, बहुत आराम से तीन दिन में आराम से निपटाया जा सकता है, सौ क्वेश्चन प्लस में उसके नोट्स की रिवीजन। तो फिर से पंद्रह तीन पैंतालीस में ही आराम से कवर हो सकता है, है ना। और रोज़ के अगर मैं साठ सत्तर वर्ड के आसपास करता हूँ तो ठीक। और इसमें प्रायोरिटी देनी है भाई, प्रीवियस ईयर पहले कंप्लीट करने, ध्यान रखना। vocab आप कहीं से भी करो, प्रीवियस ईयर पे पहले ध्यान देना है। अगर आप मेरे से पढ़े हो तो जैसे मेरे vocab के चार बैचेज हैं, फोटो से नमनिक से vocab करा के सारी प्रीवियस ईयर है, पहले प्रायोरिटी उसको देनी है, ठीक। अच्छा, आरसी के प्रैक्टिस बैच भी है मेरे, जैसे आप, मैं फिर बात आ रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे से पढ़ लो, जिससे आपने पढ़ रखा है, ये उन बच्चों की है, ये उन बच्चों की है जिन्होंने पहले कोचिंग ले रखी है। देखो मैंने स्पेशली लिख रखा है, दोबारा पूरा कोर्स नहीं करना है, चाहे किसी से कर रखा मुझसे मत करना आप, दोबारा पूरा कोर्स मत करने लग जाना। स्पेशली ये पॉइंट आगे बताऊंगा आपको, जो जो आप खास बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अपन किस पर आ गए, उसके बाद अपन आ गए रीजनिंग पर। रीजनिंग के लिए वन आवर, ठीक। उसमें क्या करेंगे अपन, नोट्स रिवाइज करेंगे और हर चैप्टर के सौ क्वेश्चन लगाएंगे प्रीवियस ईयर, किसी भी किताब से लगा सकते हो, है ना। अच्छा, ये थोड़ा छोटा होता है रीजनिंग वाला टॉपिक तो जल्दी खत्म हो जाएगा, एक महीने में इसको आप आराम से कर लोगे, तो एक साइकिल और भी चला सकते हो पेपर से पहले पहले। ये दो बार हो जाएगा, ये कम से कम एक बार हो जाएगा, ये कम से कम एक बार हो जाएगा, ये तो पेपर से पहले आप दो बार भी कर सकते हो। जीएस को तीन घंटे, देखो आप समझो, अब नए बच्चे तो तुम हो नहीं, है ना, या तो तुम ऐसे बच्चे हो जिन्होंने छः महीने पहले चार महीने पहले तैयारी शुरू कर दी थी, तभी तो तुम्हारा सिलेबस पूरा हुआ, या तुम ऐसे बच्चे हो जो पिछले साल एक नौकरी क्रैक कर चुके हो, इस साल ग्रेड पे बढ़ाना चाहते हो, अपनी अच्छी पोस्टिंग चाहते हो, ऐसे वाले बच्चे हो, तो तुम्हें पता है कि मेंस के अंदर ये सब तो सब करेंगे, तुम्हारा खास ध्यान जीएस के ऊपर है, हाँ कि ना? तो जीएस को अपना ध्यान रखना कि अब दोबारा कोर्स वोर्स मत करने लग जाना, अपना नोट्स देख लिया या अब पहले अगर कोर्स किया नहीं था, पिछली बार जीएस को ध्यान नहीं दिया था, तो जीएस को खास ध्यान दे सकते हो, रिकॉर्डेड वीडियोस देख सकते हो, नोट्स किसी से मंगा के कर सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा सकते हो। और ये जीएस के तीन घंटे इकट्ठे तीन घंटे जीएस नहीं पढ़ पाओगे, मैथ्स और इंग्लिश के बीच में पढ़ लिया, पहले पढ़ लिया, यहाँ डाल दिया, पेपर के बाद डाल दिया, ऐसे इसको डिस्ट्रीब्यूट आप लोगों को कर लेना है, ठीक है। दो घंटे हर रोज का एक पेपर, हर रोज का एक पेपर प्लस एनालिसिस को दो घंटे आपको देने ही देने हैं। प्रायोरिटी प्रीवियस ईयर की रहेगी, cgl बाईस के कर लिए, इक्कीस के कर लिए, उन्नीस के कर लिए, ऐसे पीछे को चलेंगे, मॉक बाद में, ठीक है। अब कुछ इसमें खास बातें हैं, चीज़ों का ध्यान रखिएगा। पहला, अभी इसमें मैंने लिया इलेवन आवर्स की स्ट्रेटजी, इसमें मैंने लिया इलेवन आवर्स की स्ट्रेटजी। अगर आपका कोई टॉपिक वीक है, मान लो कि मेरा इंग्लिश ठीक है और मैथ्स वीक है, तो मुझे इस काम को करने में फिर इसका वाला टाइम ज़्यादा लगेगा या किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर टाइम मुझे ज़्यादा देना पड़ेगा, तो मैं इसको साढ़े तीन घंटे तक भी ले जा सकता हूँ, टोटल दिन में बारह घंटे पढ़ के, ठीक है। या फिर मैं ऐसा भी कर सकता हूँ, ऐसा भी कर सकता हूँ कि मान लो, मान लो मेरी इंग्लिश मैं बड़ी जल्दी कवर कर गया, ये तो मैंने दो महीने में कवर कर लिया, डेढ़ महीने में कवर कर लिया, तो पेपर से पहले के डेढ़ महीने में जो हर ये वाला पोर्शन का जो आपका वन आवर डेली का बच रहा है वो उधर ट्रांसफ़र कर दो, हाँ कि ना। रीजनिंग मेरी हो चुकी है यार, मैंने जल्दी से डेढ़ महीने के अंदर ही दो बार निपटा दी मैंने रीजनिंग, तो यहाँ से यहाँ से थर्टी मिनट्स बचा के मैं वीक टॉपिक पे पास ऑन कर सकता हूँ। जिसका मैथ्स बहुत अच्छा है, इंग्लिश में ही दिक्कत हो रही है, तो मैं इधर पास ऑन कर दूंगा। या नहीं, या नहीं, मैं फिर बता रहा हूँ, देखो ये वाला, देखो मैथ्स आसान आया, इसका मतलब ये नहीं है कि मैथ्स को छोड़ दिया जाए, है ना। बच्चे समझो, टीयर वन अपना क्वालिफाइंग है, हर एक चीज़ के नंबर सेम है। मैं मानता हूँ कि मेंस में जीएस पर सर्च देना है, लेकिन ऐसा नहीं कि इनको ध्यान ही मत दे रहो, मैथ्स ईजी आ गया तो मैथ्स पे अब ध्यान नहीं देना है। ध्यान देना है बच्चे, अपने को सब में ज़्यादा मार्क्स स्कोर करेंगे तभी बात बनेगी। मेंस के लिए भी वही प्रिपरेशन है और टीयर वन के लिए तो क्वालिफाइंग है, तो भी इन सब पे ध्यान दे के चलना है, ठीक। हाँ, जीएस पे खास ध्यान दे दे के चलना है उन बच्चों को जो पिछले साल एक नौकरी क्रैक कर चुके हैं, उनको पता है कि यार टीयर वन में मैं आसानी से अपना क्लियर कर दूंगा, उनको टीयर टू को ध्यान में रखते हुए कि ये वाले तो मेरे हो ही चुके हैं, उनको जीएस पर खास ध्यान देना। ऐसे जो बच्चे हैं वो जो अपना वन आवर है, वन एंड हाफ आवर बचेगा, वो इधर शिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। अगली बात, आप ऐसे रखिएगा, अपने जो टेस्ट देते हो उनका सिस्टम ऐसे रखिएगा कि तीन प्रीवियस ईयर, हफ्ते में अगर मान लो एक दिन आप छुट्टी रखते हो, पाँच छः दिन मॉक लगाते हो, तो तीन प्रीवियस ईयर, दो मॉक और एक मेंस का। आपका सिलेबस पूरा हो चुका है, प्री आपका निकल जाएगा सौ परसेंट। आपको ध्यान देना है किस पर, मेंस को भी टारगेट करके चलना है, तो हर हफ्ते का एक मेंस का मॉक आपको लगाना ही लगाना है। जिस दिन मेंस का मॉक लगाओगे उस दिन तो सर दो घंटे लग जाएंगे, उस दिन दो घंटे लग जाएंगे तो उसका एनालिसिस अगले दिन कर लेना, या किसी और चीज़ में से वन आवर उस दिन काम कर लेना, उस दिन कम कर लेना, वो वन आवर इसके एनालिसिस को यहाँ पे शिफ्ट कर देना, ठीक है।
जीएस के अंदर आपको सिलेक्टिव पोर्शन पहले पूरे करने हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या है, जीएस देखो आपका सिलेबस पूरा हो चुका है तो जीएस में छोड़ के तो कुछ नहीं जाना, आपको जीएस को भी लपेटना है जितना हो सके, लेकिन जीएस में सिलेक्टिव पोर्शन पहले, यानी पहले अच्छा पॉलिटी का छोटा है, पहले मतलब सिलेबस छोटा अपना उसको पहले कवर कर लूँ, अच्छा बायोलॉजी के क्वेश्चन ज़्यादा आए तो अच्छा बायोलॉजी को पहले निपटा लूँ, ऐसे करके। तो जीएस में सिलेक्टिव पहले कवर कर लो, करना तो ऑलमोस्ट आप लपेट लोगे क्योंकि सिलेबस आपका हो चुका है, लेकिन पहले सिलेक्टिव को प्रायोरिटी देनी है, ठीक है। कहीं अगर कोई छूटे तो ऐसा टॉपिक छूटे जो आप वैसे नहीं कर पाते। और दूसरी बात, कई बार क्या होता है ना, इस टाइम पे मेरा सिलेबस तो पूरा हो चुका है, मेरे पेपर में तीन महीने, तो मैं क्या करने लगता हूँ, मेरे दोस्तों को अच्छा कोई दोस्त एक क्वेश्चन भेज देगा, अच्छा कोई दोस्त एक टीचर की वीडियो भेज देगा। अब तुम जब उस टीचर की वीडियो लगाओगे, फॉर एग्जांपल English की बात कर लूँ, लेट से आपने मेरे से कोर्स कर रखा है, ठीक है, आपको किसी ने कोई शॉर्ट वीडियो भेज दी दस मिनट की, पंद्रह मिनट की, बीस मिनट की, आपने देखा यार ये प्रोनाउन का एक ऐसा क्वेश्चन करा रहा है, ये कॉन्सेप्ट बता रहा है जो सर ने तो आपने बताया नहीं, अरे यार पता नहीं यार मुझे आता भी है कि नहीं आता, पता नहीं यही पेपर में आ जाएगा, अपने आप पे डाउट करने लग गए। पूरा कोर्स भाई ने एक नया परचेज कर दिया, एक नई राम कथा शुरू कर दी, हाँ क्या ना। तो भाई ऐसे नहीं करना है, दोबारा दोबारा पूरा कोर्स, दोबारा पूरा कोर्स नया शुरू नहीं करना है। एक आध टॉपिक, एक आध सेंटेंस अगर किसी टीचर ने एक्स्ट्रा पढ़ा दिया तो उसके चक्कर में अपना सत्यानाश मत कर लेना। ऐसा हो सकता है कि जो वो उससे पढ़ रहे हो उससे दो चार तुम्हारे वाले ने ज़्यादा पढ़ा रखे हो, तो पूरा कोर्स दोबारा मत करना। हाँ कोई एक आध टॉपिक मान लो फॉर एग्जाम्पल तुमने मैथ्स का कोर्स किया, बाकी पूरे क्वेश्चन तुम्हारे सही हो रहे हैं, बस ट्रिगो के तुम्हारे जो क्वेश्चन है ना यार उसमें तुम्हें कॉन्फिडेंस नहीं बन पा रहा, तो ट्रिगो किसी और चैप्टर किसी और टीचर से आपने पढ़ ली मान लो, कुछ छुटपुट टॉपिक एक आधा बाय चांस कोई जब अपना नोट्स रिवाइज करे थे याद नहीं आ रहा, कोई एक आध चैप्टर की पूरी वीडियो दोबारा देख ली आपने चला के, एक आध चैप्टर आपको कोई नए नए टीचर से पढ़ना है एक आध, ठीक है। रीजनिंग के अंदर ये छोटी सी बात यहाँ पे लिखी थी मैं भूल गया, कुछ टॉपिक नए आए हैं ना, जैसे सिटिंग अरेंजमेंट और वो बैंकिंग से रिलेटेड वो कॉज इफेक्ट वाले क्वेश्चन, तो उनको अलग से ध्यान ले लेना भाई, उनके लिए अलग से आपको कोई वीडियो देखनी है कोई अलग से, तो उनको ध्यान में रखना। वो हो सकता है इस बार प्री में भी देखने को मिल जाए अपने को, जो मेंस में देखने को मिले, ठीक है। अच्छा मान लो अब ऐसा तो है नहीं तीन महीने हर रोज़ तैयारी सेम चलेगी, कोई बीच में दो चार दिन ऐसे भी आएंगे यार छः सात दिन लगातार पढ़ लिए तब तो ठीक था, अब नहीं पढ़ा जा रहा, तो उस दिन भाई दो मॉक कर लेना। जिस दिन डीमोटिवेटेड फील करो, दो ही सिद्धांत अपने को अपनाने हैं, मॉक टेस्ट देने बैठ जाओ, टाइमर चल रहा होता ना उसकी पूरा होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, मॉक टेस्ट देने लग जाओ या अपने इंटरेस्ट का टॉपिक पढ़ लो। मैंने तो टाइम डिवाइड कर दिया, अब मन ही नहीं है मैथ पढ़ने का तो क्या करो, बाकी सब्जेक्ट ज़्यादा पढ़ लो यार, मन ही नहीं है English पढ़ने का तो क्या करो, बाकी सब्जेक्ट ज़्यादा पढ़ लो। उस दिन को वेस्ट मत होने देना, दो दिन अगर लगातार वेस्ट होते हैं तो तीसरा अपने आप वेस्ट हो जाता है, वैसे ही अपने आप ही गिल्ट फील होने लग जाता है, तो ऐसा मत करना, ठीक है। <clears throat> एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई, अभी जब आप मॉक देना चालू करोगे, तीन महीने पहले आप रोज़ का एक मॉक देना चालू कर दिया आपने, तो मॉक कैसे अटेम्प्ट करना है उसकी प्रैक्टिस, मतलब उसकी स्ट्रेटजी अभी से डिज़ाइन करना शुरू कर दो। आपने टीचर्स को बोलते हुए सुना होगा, मेरे को बोलते हुए सुना होगा कि मैथ्स के अंदर, क्योंकि मेंस के अंदर टाइम कम मिलेगा, मैथ्स और रीजनिंग के अंदर भैया टाइम का गेम है, तो उसके अंदर पहले अपने को जो जो क्वेश्चन अपने सीधे सीधे हो रहे हैं पहले वो करने चाहिए, बाद में दूसरे करने चाहिए। लेकिन क्या करते हैं बच्चे, मॉक में तो इसकी आदत डालते नहीं। मॉक में तो क्या करेगा, जब तक क्वेश्चन नंबर वन नहीं होगा टू तक हिलेगा ही नहीं, है ना, चाहे तीन मिनट खराब हो जाए। अब यही चीज़ पेपर में करोगे तुम, तुम्हें वैसी प्रैक्टिस तो तुमने करी नहीं, तुम क्या पूरा क्वेश्चन पढ़ते हो अच्छे से, दस पंद्रह सेकंड तुमने सोचने में लगाया कि करूँ कि ना करूँ, तो इससे अच्छा तो कर ही लेता। फिर वहाँ पे तुम सोचने में हाँ ना हाँ ना में इतना टाइम लगा दोगे, फिर तो दस मिनट बर्बाद होने के बाद अरे यार पूरे पेपर से होकर निकल गया, मुझे तो होने वाले ही तीन क्वेश्चन लगे। तो ऐसे मत करना। ये आदत बनाने का कि भैया देखते ही पता चले कौन सा क्वेश्चन है, ऊपर ऊपर से तेज रीडिंग करके अच्छा ये वाला हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, उसकी आदत बनाने का ये सही समय है, अभी से शुरू करना। लास्ट दिन में वो नहीं हो पाता कि सारी उम्र तो पेपर वैसे सॉल्व किए, आप सोच रहे हो पेपर में जाके मैं आर्ट ऑफ स्पीकिंग वो स्किपिंग कर दूंगा, नहीं भाई। तो ये तो स्ट्रेटजी थी भाई उन बच्चों के लिए जिनका सिलेबस पूरा हो चुका है, ठीक है। मैं फिर बता रहा हूँ, फ्लेक्सिबिलिटी है, सब्जेक्ट ऊपर नीचे कर सकते हो, आवर्स थोड़े मोटे इधर उधर कर सकते हो, लेकिन मोटी मोटी आपको ये वाली चीज़ें आपके टीयर वन से पहले कवर करके जानी है, ताकि आपका टीयर वन भी अच्छा जाए और टीयर टू के लिए भी आप साइड बाय साइड बहुत अच्छे से तैयार हो रहे हो। नए जो नए जो एसएससी की फील्ड में आए हैं, अभी अभी तैयारी शुरू करिए चार महीने पहले, उनको कम से कम आप बीट कर पाएँ, ठीक है। <clears throat> चलिए अब बात कर लेते हैं <clears throat> उन बच्चों की जिन्होंने अभी दस दिन पहले से पहले तैयारी शुरू करी है, पंद्रह दिन पहले से तैयारी शुरू करी, बीस दिन पहले, या लेट से आज से ही शुरू करी है, ठीक। मैं मोटा मोटा मान के चलता हूँ आपके पास तीन महीने हैं एग्जैक्ट, ठीक। तीन महीने के अंदर आप क्या क्या चीज़ें कर सकते हो। फिर से वही आपका भी टाइम डिवाइड कर दिया, चार घंटे मैथ्स, चार घंटे इंग्लिश, दो घंटे रीजनिंग और दो घंटे जीएस। ये भी चेंज हो जाएगा, अभी चेंज होगा, ये कुछ टाइम के लिए ये है, फिर आवर्स की अलॉटमेंट चेंज होगी डेढ़ महीने के बाद। देखो बताता हूँ कैसे। अभी आपका सिलेबस ही पूरा नहीं हुआ तो पहले तो भाई सिलेबस पूरा करोगे, लेकिन फिर बता रहा हूँ कोई कुछ सलाह देगा, कोई कुछ सलाह देगा, ये फलाने से पढ़ ले, वो फलाने से पढ़ ले, चुपचाप एक टीचर चूज़ कर लो जिसका समझ में आ रहा है, बस सारे बढ़िया हैं। जो चार पांच तुमने टॉप सर्च कर लेना, top five teacher English, top five teacher reasoning, top five teacher mathematics, जो सबका कंटेंट अच्छा है, कोई भी एक पकड़ लो जिसका समझ में आता है, बात खत्म। अपना चुपचाप क्लास देखी, प्रेफर रिकॉर्डेड, रिकॉर्डेड प्रेफर करिए। ये शुरू करने से पहले ना मैं आपको एक छोटी सी बात थोड़ी समझाना चाह रहा हूँ, है ना, ध्यान से देखना। पहले तो मैं ये चीज़ क्लियर कर दूं कि क्या मैं जनरली बोलता हूँ ना कि सात आठ महीने कम से कम लगते हैं सिलेबस पूरा करने में, नौ महीने कम से कम लगते हैं सिलेबस पूरा करने में। अब सर आप भी बदल गए, है ना? आप कह रहे हो तीन महीने में तैयारी कर लो tier one tier one tier one बोल रहा हूँ मैं। अगर आप मेहनती हो, अगर आपका लेवल थोड़ा सा ठीक है, अगर आप मेहनती हो और अगर स्मार्ट स्ट्रेटजी से चलो तो टीयर वन आपका क्वालिफाई हो सकता है क्योंकि अब ये क्वालिफाइंग हो गया। पहले क्या होता था कि टीयर वन के नंबर जुड़ते थे टीयर टू में तो टीयर वन जैसे तैसे अगर क्वालिफाई कर भी लिया तो भी टीयर वन में बच्चे इतनी लीड मार देते थे कि आपकी फाइनल नौकरी लगती नहीं थी, ठीक है? लेकिन अब ये क्वालिफाइंग है, उस दो महीने में मेंस वाले में अगर आप अपनी जी जान लगा दो तो चांसेस हैं चांसेस हैं कि नौकरी लग जाए। हो सकता है ड्रीम पोस्ट ना लगे पहली ही बार में, लेकिन कम से कम कोई नौकरी आ जाए, माथे से बेरोजगारी का थप्पा हट जाए। इसलिए कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एक गाइडेंस दे दूँ अपना छोटा भाई बहन मान के कि अगर आपने तैयारी अभी शुरू करी है तो आप क्या कैसे परसू कर सकते ठीक है? प्री अपना क्वालिफाइंग है। लेट से इस बार यूआर की कट ऑफ़ मान लो 114 गई, थोड़ा मोटा पेपर टफ हुआ, कुछ हुआ, टारगेट मान लिया मैंने 125 नंबर। ठीक है? कि 125 लेके आने हैं और मेरा टीयर वन क्वालिफाई हो जाएगा। टीयर टू के टाइम पे क्या मत्था मारना है, क्या देखना है, किस चीज़ पे मेहनत बढ़ानी, तब की तब देखेंगे, है ना? One fight at a time. एक बार पहले टीयर वन वाला किला फतेह करते हैं, फिर देखेंगे आगे, ठीक? 125 नंबर का मैंने टारगेट मान लिया, ठीक? अच्छा, अब आते हैं, ये 125 नंबर वाली बात मैं क्यों कह रहा हूँ जरा समझना। सारा गेम है कॉस्ट टू आउटपुट रेशो का, कि अब मुझे बड़ा दिमाग लगा के चाहे पूरे दो दिन लगा लेना, आराम से कॉपी पेन पे लिखना, मेरी टीयर वन की स्ट्रेटेजी क्या रहेगी। कॉस्ट टू आउटपुट रेशो की जितनी देर मैं जिस टॉपिक को पढ़ता हूँ क्या वो उतने नंबर का आता है, क्या वो मुझे उतने नंबर दे पाएगा पेपर के अंदर। ये बहुत प्लान करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है क्योंकि आपका भी सिलेबस पूरा नहीं हुआ, आपको बहुत सोच सोच के कदम रखने पड़ेंगे। तो मैथ्स की अगर मैंने बात करी, मान लीजिए रिकॉर्डेड क्लासेस आप देख, लाइव में बच्चे बहुत टाइम जाएगा, टीचर्स कमेंट भी पढ़ता है, जवाब भी देता है, गुस्सा भी होता है, मजाक भी करता है, कुछ शेर व शायरी भी करते हैं, तो उस चक्कर में बहुत टाइम जाएगा आपका। रिकॉर्डेड प्रेफर कर लो ताकि जब भी कोई टीचर बात करने लगे स्किप कर दिया, आगे बात खत्म, ठीक। अपना मान लीजिए मैंने रोज़ की क्लास देखी भैया डेढ़ घंटे की, ठीक, डेढ़ घंटे लग गए फिर मुझे उसके नोट्स बनाने में, ठीक है जी। रिकॉर्डेड देख रहे हो तो साथ साथ ही नोट्स बन जाते हैं, आपने क्वेश्चन समझा लिख लिया, क्वेश्चन समझा लिख लिया, ऐसा भी कर सकते हो। अच्छा आधे घंटा देख लिया फिर नोट्स बना लिए, वो देखो सबकी अपनी अपनी फ्लेक्सिबिलिटी होती है जैसे मर्जी। मैं मान के चलता हूँ मैक्सिमम डेढ़ घंटा इसमें, डेढ़ घंटा इसमें, तीन घंटे में आपका क्लास नोट्स प्लस में ये हो गया। और जब एक चैप्टर खत्म हो जाता है, जब एक चैप्टर खत्म हो जाता है तो उस चैप्टर के क्वेश्चंस लगाने हैं आपको, प्रीवियस ईयर लगाने, कम से कम, कम से कम, वैसे पहले पचास सही बताऊँ तो कम लिखें, पचास से कुछ होगा नहीं, सौ कर लो उनको, कम से कम सौ कर लो। एक चैप्टर खत्म हुआ, चार घंटे लिख रखे हैं ना, तीन घंटे में ये काम तो खत्म हो गया है ना। उसके बाद उस एक घंटे में जब तक अगला चैप्टर देखो, मान लो पाँच दिन चला एक चैप्टर, चार दिन चला, तीन दिन चला, अगला चैप्टर जब तक खत्म हो रहा है पिछले चैप्टर के क्वेश्चन लगाते चलो।
सौ क्वेश्चन कितने दिन में लगा लोगे? तीन दिन में तो लगा दोगे सौ क्वेश्चन। रोज के रोज के तैंतीस क्वेश्चन भी लगाओगे तो भी हो जाएँगे। हाँ कि ना? तो रोज की अपने को स्ट्रेटजी ये रखनी है, डेढ़ घंटे की क्लास, डेढ़ घंटे के नोट्स अपने, और फिर उसके बाद मैंने क्या कर दिया, सौ क्वेश्चन लगाने जब वो चैप्टर खत्म हो जाए उसके प्रीवियस ईयर के। ठीक? ऐसे अपने को इंग्लिश में क्या करना है, रोज की क्लास देखी, फिर से वही डेढ़ घंटा, रोज के नोट्स बनाए, फिर से वही डेढ़ घंटा, तीन घंटे चले गए मेरे। तीन घंटे के बाद, तीन घंटे के बाद मेरे पास एक घंटा और बच गया। उसमें क्या करना है, मुझे तीस वर्ड vocab याद करनी है। वो चाहे आप अगर जैसे मेरी वीडियोज़ हैं टू एक्स स्पीड पर चला के वैसे याद करनी वैसे कर लो, बुक से करनी वैसे कर लो, जैसे आपको अच्छा लगे, ठीक है। और तीस मिनट रीडिंग करनी है, चार घंटे पूरे हो गए। जब एक चैप्टर ख़त्म होगा, जब एक चैप्टर ख़त्म होगा तो उसके पचास क्वेश्चन लगाने हैं। एक चैप्टर खत्म हुआ, अगला चैप्टर तो अभी चल रहा है, एक चैप्टर खत्म हुआ तो अगला चैप्टर अभी चल रहा है, दो दिन तीन दिन तो चलेगा। पचास क्वेश्चन लगाने में कितने दिन लगाओगे? दो दिन में लगा दोगे पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन। तो उस दिन थोड़ा सा भैया नोट्स जल्दी बना लिए, थोड़ा तेज राइटिंग में लिख लिया। जिस दिन ये पचास क्वेश्चन कर रहे हो, मुझे लगता है देखो चार घंटे में ये काम निपटाया जा सकता है। चार घंटे में ये वाला जो काम है ये निपटाया जा सकता है। फिर से कह रहा हूँ, इसमें भी प्रेफर रिकॉर्डेड, इसमें भी रिकॉर्डेड प्रेफर करिए, ठीक है। सब टीचर सारे बैचेज आपको बोल रहे होंगे, अच्छा मेरा ये लाइव बैच आ रहा है, मेरा ये लाइव बैच आ रहा है, मेरा ये भी लाइव कर लो, ये भी लाइव कर लो, रीजनिंग वाला कहेगा ये भी लाइव कर लो, इंग्लिश वाला कहेगा ग्रामर भी लाइव देख, vocab भी लाइव देख, आरसी का बैच भी लाइव देख। तो सब कुछ लाइव देखो, अगर सब कुछ समेटने की कोशिश करोगे ना ऐसे सब कुछ समेटने की ऐसे, बच्चे सब रेत की तरह फिसल जाएगा। बहुत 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 स्मार्टली आपको काम करना पड़ेगा अगर टीयर वन की क्वालिफाइंग लिस्ट में अपना नाम देखना चाहते हो। रीजनिंग सिलेबस छोटा होता है, चैप्टर भी छोटे होते हैं, एक घंटे की क्लास, एक घंटे के नोट्स। जब वो चैप्टर ख़त्म, अगला चैप्टर चल रहा है, पचास क्वेश्चन, दो घंटे में काम निपटाना है। जीएस, अब देखो ऐसा नहीं है, ये मत सोचना, अभी मैंने जब उन बच्चों की बात करी जिनका सिलेबस पूरा हो चुका, मैंने जीएस पे बार बार स्ट्रेस देने को कहा। आपके लिए, आप, मैं मानता हूँ मेंस में जीएस इंपॉर्टेंट है, मानता हूँ मेंस में जीएस इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैंने फिर क्या लिखा, हमारा टारगेट है 125 नंबर लाना, तो हमें कॉस्ट टू आउटपुट रेशो पर खास ध्यान देना है, कॉस्ट टू आउटपुट रेशो पर खास ध्यान देना है। क्या मैं छः घंटे यहाँ लगा के, चाहे दिन के छः घंटे लगा दूँ तीन महीने तक, क्या यहाँ गारंटी है कि 40 नंबर पा जाऊँगा? बताओ। अगर प्री में 200 नंबर का मानूँ तो क्या गारंटी है क्या 50 50 50 50 में 40 नंबर यहाँ पा जाऊँगा? लेकिन यहाँ पे अगर मैं छः घंटे लगा दूँ तीन महीने लगातार, तो यहाँ ये 40 की गारंटी देता है, ये 45 की गारंटी देता है, ये भी 40 42 की गारंटी ज़रूर देता है। मेरी बात आ रही है समझ में? तो यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल कट ऑफ ही ना क्लियर हो, सेक्शनल कट ऑफ जो तीस परसेंट वाली है, पचास का तीस परसेंट वो भी ना क्लियर हो, इतना भी ना पढ़ो, लेकिन कुछ थोड़ा मोटा पढ़ते रहो, लेकिन पूरा ध्यान अभी इधर ही रखो ताकि टीयर वन पहले क्वालिफाई हो।
ठीक है। अच्छा, इसमें भैया फिर से वही बात, लाइव देखने का टाइम नहीं है, अथा सागर है। नोट से कर सकते हो तो सबसे बढ़िया बात, नहीं तो कम से कम रिकॉर्डेड क्लासेस से कर लो, कम से कम रिकॉर्डेड क्लासेस से कर लो, ठीक है। और इसमें बड़ा सिलेक्टिव होना पड़ेगा आपको, पूरी जीएस नहीं कर पाओगे आप तीन महीने। पॉलिटी कर ली, बायोलॉजी कर ली जिसमें इंटरेस्ट है, मतलब थोड़ा मोटा कोई हिस्ट्री कर ली, हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री कर ली, टीचर से या वीडियोस देख के नोट कर लिया कि अच्छा ये ये वाले टॉपिक पे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, थोड़ा एनालिसिस देख लिया, है ना। तो उस हिसाब से डिसाइड कर लिया कि अच्छा इतना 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 पोर्शन मैं करूँगा, ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे मैंने कहा कि ये आवर्स चेंज होंगे, कैसे चेंज होंगे देखो, रीजनिंग का जो सिलेबस है अगर आप रिकॉर्डेड क्लासेस के थ्रू कर रहे हो तो मुझे लगता है बड़े आराम से एक महीने में पूरा हो जाएगा। तो एक महीने में पूरा हो जाएगा तो क्लास और नोट्स बनाना ये वाला टाइम तो आपका बच गया, वन आवर डेली का बचने लग जाएगा, है ना। एक घंटा चलो पर डे आप प्रैक्टिस रीजनिंग की फिर भी करते रहे, लेकिन एक घंटा तो फिर भी बचने लग गया। ऐसे ही मुझे बताओ कि ग्रामर अगर आप रिकॉर्डेड देखते हो, मेरा तो लाइव का बैच दो महीने चलता, रिकॉर्डेड में तो डेढ़ महीने में बड़े बड़े आराम से निपटा दोगे। डेढ़ महीने बाद ये तीन घंटे बचने लग गए, हाँ क्या ना। चलो ये भी मैंने मान लिया कि डेढ़ महीने बाद ही ख़त्म हो रहा है आपका, तो डेढ़ महीने बाद आपके पास तीन घंटे यहाँ से और एक घंटा यहाँ से, टोटल चार घंटे बचने लग गए। डेढ़ महीने बाद आपके पास ये चार घंटे फ्री होके आ गए। इसमें से मैं क्या करूँगा, डेढ़ महीने के बाद रोज का एक मॉक देना शुरू करूँगा, मतलब प्रीवियस ईयर अटैम्प्ट करना शुरू करूँगा। दो घंटे तो वहाँ चले गए, एक घंटे का पेपर, एक घंटा एनालिसिस, और जो दो घंटे हैं वो मैं ट्रांसफ़र कर दूंगा मैथ्स में। इसको मैं छः घंटे कर दूंगा ताकि मेरा मैथ्स का सिलेबस पूरा हो पाए। आ रही बात समझ में? इसमें भी वही फ्लेक्सिबिलिटी है कि मैथ्स लगातार छः घंटे पढ़ नहीं पा रहे यार, पहले वीडियो देख ली, अच्छा फिर कुछ और पढ़ लिया, फिर नोट्स बना लिए, फिर ये वाले जो क्वेश्चन लगाने का मैं रात को कर लिया, तीन पार्ट में बांट लिया। मेरी बात आ रही है समझ में? चलो तो फिर से बता रहा हूँ, ठीक ठाक लेवल हो, अच्छा लेवल हो, हार्ड वर्किंग हो और स्मार्ट प्लानिंग कर दो तो आप तीन महीने में टीयर वन क्वालिफाई कर सकते हो। पॉसिबल है क्योंकि क्वालिफाइंग है। अगर पहले क्या होता था, नंबर जोड़ते थे तो क्वालिफाई कर भी लिया तो कोई पॉइंट नहीं बनता था उसका, क्योंकि पहले बच्चे इतनी लीड मार देते थे कि फाइनल सिलेक्शन में नाम नहीं आता था। अब उस टाइम पे देखेंगे, उस दो महीने में जान लगाएंगे, एक बार टीयर वन क्वालिफाई करते हैं। रिकॉर्डेड क्लासेस प्रेफर करिए, कुछ काम अगर डायरेक्ट नोट से कर पाए तो नोट से करिए। जैसे अब मान लो मैं तो यार मैं तो टीचर हूँ ना, मुझे तो कोर्सेज बेचने होंगे, तो हर टीचर कहेगा vocab का मैंने आपके लिए डिज़ाइन कर दिया, आरसी का मैंने डिज़ाइन कर दिया, सब कुछ लाइव देखने में नहीं हो पाएगा। vocab किताब से कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। रिकॉर्डेड टू एक्स पे लपेट सकते हो, बहुत अच्छी बात है, हाँ कि ना। तो जितना रिकॉर्डेड और नोट से पूरा कर पाओ उतना बढ़िया।
एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैथ्स के लिए है भाई। होता पता है क्या है? मैथ्स के क्वेश्चन हो गए या इंग्लिश के क्वेश्चन हो गए या रीजनिंग के क्वेश्चन हो गए, इनमें क्या होता है? जीएस में तो कितना ही पढ़ लो कॉन्फिडेंस नहीं आता, लेकिन इनमें इनमें कॉन्फिडेंस आपको तभी आएगा जब आप एक चैप्टर के अच्छे खासे क्वेश्चन लगा चुके हुए। अगर आपने ऊपर ऊपर से नाम नाम के लिए पढ़ लिया, सिर्फ़ नोट्स कर लिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करी, अगर आपने अगर आपने इसको अच्छे से नहीं किया, मतलब होता ना एक चैप्टर के डेढ़ सौ सवाल मतलब ढंग से लगा लिए, नोट्स भी लगा लिए, तब वो कॉन्फिडेंस आएगा कि पेपर में आपके अंदर गूदा हो कि अच्छा प्रॉफिट एंड लॉस का सवाल है, कुछ भी होगा मैं कर दूँगा, तभी वो कॉन्फिडेंस बनेगा, वरना टाइम भी जाएगा और क्वेश्चन भी नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा कि मैथ्स में चाहे मेरी तरफ़ से तुम तीन चैप्टर छोड़ लो, तुम्हारा नहीं पूरा हो रहा तीन महीने में तुम तीन चैप्टर छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जितना पढ़ो अच्छे से पढ़ो। आ रही है ये बात समझ में? ये ध्यान रखना, ठीक है। सिलेक्टिव कर लो मैथ्स में, मैथ्स में आप सिलेक्टिव कर लो, लेकिन जितना कर रहे हो वो थोड़ा अच्छे से करना कि चैप्टर अच्छे से देखा, नोट्स बनाए, उस चैप्टर के डेढ़ सौ सवाल अच्छे से लगा लिए, सौ डेढ़ सौ कम से कम, है ना। अच्छा, डेढ़ महीने के बाद जैसा मैंने आपको बताया रीजनिंग और इंग्लिश का क्लास नोट्स और वो वाला काम तो बचने लग गया, मतलब वो वाला टाइम बचने लग गया, तो पेपर देना शुरू कर देंगे अपन डेढ़ महीने के। क्लियर हो गया? तो भाई ये थी जिसको आप वो बड़े भाई वाली सलाह कहते हो, वो वाली सलाह। बहुत सोच समझ के कम से कम दो घंटे इस बोर्ड के आगे खड़ा रहा हूँ मैं लिखने के लिए, एक एक बात सोचने के लिए, अच्छा ये याद आ गया, ये याद आ गया, फिर भी कुछ एक्स्ट्रा याद आएगा तो मैं कमेंट में नीचे लिख दूंगा, वीडियो शूट करने के बाद हो सकता है कुछ और याद आए। वीडियो कैसी लगी ये मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और साथ में एक काम करिएगा, नीचे प्रॉमिस अपनी डेट डाल दीजिएगा कि सर मैंने ये वीडियो देखी है इतनी तारीख को, और, और मैं सर इसको अब फॉलो करूंगा जी जान लगा के टीयर वन तक, और टीयर वन, टीयर वन का जिस दिन रिजल्ट आएगा उसी कमेंट को एडिट करके चेंज करूंगा सर टीयर वन क्वालिफाइड। ये होगा असली मोटिवेशन, ठीक है। रोज रोज मोटिवेशन के लिए उधार की वो वीडियोस देखना और रोज रोज किसी कुछ बंदे ने कुछ भेज दिया उसके दम पे पूरा कोर्स दोबारा करने चल दिए, वो सब काम अब छोड़ दो। मैं फिर बता रहा हूँ, बहुत मेहनत लगेगी और बहुत स्मार्ट प्लानिंग लगेगी। वीडियो के नीचे अपनी डेट लिख दीजिए, मैंने इस तारीख को ये वीडियो देखी है, और टीयर वन क्वालिफाई होने के बाद, क्वालिफाई होने के बाद उस कमेंट को एडिट करना टीयर वन क्वालिफाइड, ठीक है भाई। आप सबको C G L tier twenty three के लिए ऑल द बेस्ट, और जिनका इक्कीस में भाई रिजल्ट आया है आप सबको बहुत बहुत बधाई। जितने स्टूडेंट्स है काफ़ियों के मैसेज आ चुके हैं, जिन्होंने नहीं किया भाई मैसेज कर दीजिएगा, कोई स्क्रीनशॉट वगैरह कुछ नहीं डालूंगा, बस अच्छा लगेगा, ठीक है। फिर से बता रहा हूँ, अपने आप से वादा करना है, नीचे कमेंट डेट प्लस में सर टीयर वन क्वालिफाई करने के बाद एडिट करके मिलते हैं, ठीक। All the best.